ओम नारायण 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 नारायण। सभी मित्रों को राम राम। दोस्तों, आपने सोशल मीडिया पर Kay Kay Menon का Shaurya Film का जो काफ़ी वायरल हुआ सीन है उसे देखा ही होगा। मैंने भी पहली बार उसे शायद Facebook पर ही देखा था और जब पहली बार मैंने उस सीन को देखा उस सीन को देखा था ना, मुझे अपनी आंखों और कानों पर विश्वास ही नहीं हुआ था कि भाई ये कैसे पॉसिबल है। किसी Bollywood की फिल्म में इस प्रकार का सीन हो, संवाद हो, डायलॉग हो, ये संभव ही नहीं है, बिल्कुल असंभव सी बात है। फिर मैंने थोड़ा सा उस फिल्म के बारे में सर्च किया उस समय जब मैंने पहली बार देखा था, तब पता चला कि भाई ये एक प्रोपेगेंडा फिल्म है, एक प्रकार से एंटी आर्मी Narrative पर आधारित ये फिल्म है। तब पता चला कि भाई उस सीन को लिखने के पीछे का उद्देश्य क्या था, क्या कारण था। पर यह पता चलने के बाद भी कई वर्षों तक मैंने उस फिल्म को नहीं देखा या देखने का समय नहीं मिला और फिर अभी पिछले हफ्ते जाकर मैंने पहली बार जीवन में Shaurya Film को देखा। और मैं सबसे पहले तो यही कहूँगा कि मेरे जीवन का सबसे वर्स्ट, सबसे घटिया एक्सपीरियंस रहा <clears throat> Shaurya इस फिल्म को देखना। आ, एक प्रोपेगेंडा फिल्म तो है, ये है ही, पर मेरे अनुसार ये एक एंटी आर्मी और साथ में ही एक भारत विरोधी मानसिकता वाली फिल्म मैं इसे कहूँगा, कम से कम मेरे अनुसार तो। क्योंकि देखिए, कश्मीर में अलगाववादी जो बात कहते हैं कि भाई इंडियन स्टेट या इंडियन आर्मी कश्मीर में मुस्लिम्स पर अत्याचार करती है, या जो बातें अलगाववादी कहने का प्रयास करते हैं, पूरे विश्व के सामने अलगाववादी जो बातें कहते रहते हैं भारत के बारे में, वही बातें एक प्रकार से ये फिल्म कहने का प्रयास करती है, उन्हीं बातों को ये फिल्म एक प्रकार से बढ़ावा देती है। और आर्मी को इतने निगेटिव वे में, इतने गलत तरीके से दिखाया है जिसकी कल्पना ही नहीं की जा सकती कि कोई व्यक्ति ये कैसे लिख सकता है, ये पॉसिबल भी कैसे है कि इस प्रकार की मानसिकता से फिल्म बनाई जाए और इतने बड़े-बड़े एक्टर्स ऐसी फिल्म में काम करें, इतनी भयानक मानसिकता वाली फिल्म में काम करे, ये देखकर सच में बहुत दुख होता है। देखिए, फिल्म में कौन-कौन मुख्य भूमिका में है वो एक बार मैं आपको बताता हूँ। Kay Kay Menon, Minissha Lamba, Rahul Bose, Deepak Dobriyal, Javed Jaffrey, पंकज त्रिपाठी, अमृता राव आदि आदि। मतलब काफ़ी सारे बड़े-बड़े कलाकार इस फिल्म में हमें देखने को मिलते हैं। और सच में मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ, दुख हुआ कि इतनी भयानक मानसिकता पर आधारित फिल्म में कोई कलाकार, कोई एक्टर कैसे काम कर सकता है। भाई मुझे तो कोई करोड़ों क्या सैकड़ों लाखों करोड़ों भी कोई दे ना, तो भी ऐसी फिल्म में काम करने के बारे में तो कभी स्वप्न में भी, सपने में भी कभी ऐसा विचार नहीं आएगा। अब इसकी कहानी पर हम बात करें ना, उससे पहले दो डायलॉग्स इस फिल्म के मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक सीन में एक आर्मी ऑफिसर है जो सिद्धांत चौधरी और आकाश, ये दो ये दोनों भी आर्मी ऑफिसर है और उनके जो सीनियर है वो इन दोनों से कहते हैं कि भाई यहाँ पर आए हो कश्मीर में तो कश्मीरी पंडितों के द्वारा बारह टाइप्स का गोश्त बनाया जाता है। कश्मीरी पंडित बारह तरीके का नॉनवेज डिशेस या मांस वो गोश्त बनाते हैं, तो वो ज़रूर ट्राई करना।
आप देखिए 2008 के समय में ये फिल्म बनी हुई है और ये फिल्म क्या कहने का प्रयास करती है, ये ये डायलॉग कितनी विकृत मानसिकता का है आप देखिए। 1990 में कश्मीरी हिंदुओं का नरसंहार, जेनोसाइड कश्मीर में हुआ, कश्मीरी हिंदुओं का। ये फिल्म 2008 के समय में बनी हुई है और एक आर्मी ऑफिसर को ये बोलते हुए दिखाया है कि भाई यहाँ आए हो तो कश्मीरी पंडित यहाँ पर 12 तरीके का गोश्त बनाते हैं, उसे ज़रूर ट्राई करना। मतलब आर्मी और कश्मीरी पंडित किस प्रकार से मतलब मज़े ले रहे हैं, गोश्त वगैरह खा रहे हैं, हाँ बड़े ही मज़े से रह रहे हैं। ये एक देखने वाले के मन में सबसे पहली बात तो यही उन्होंने डालने का प्रयास किया है। 1990 में कश्मीरी हिंदुओं का नरसंहार होने के बाद में कई सारी फिल्में कश्मीर पर बनी हुई है, किसी एक फिल्म में भी कश्मीरी हिंदुओं का उल्लेख तक नहीं है। नरसंहार छोड़िए, उल्लेख तक नहीं है, पर यह ऐसा उल्लेख उन्होंने Bollywood ने किया हुआ है। आप देखिए कि भाई कश्मीरी पंडित 12 टाइप का गोश्त बनाते हैं, ज़रूर ट्राई करना। इसके अलावा सिद्धांत चौधरी का जो कैरेक्टर Rahul Bose ने जो प्ले किया है, वो जब आ रहा होता है वो कैरेक्टर कश्मीर में, तो जो ड्राइवर है आर्मी से ही, वो कहते हैं कि भाई आज आर्मी ने 4 आतंकवादियों को मार गिराया, 6 आतंकवादियों को पकड़ लिया, इस प्रकार से न्यूज़ वो बताते हैं। तो यहाँ पर ये Rahul Bose का जो कैरेक्टर सिद्धांत चौधरी का, उसे क्या बोलते हुए दिखाया है कि भाई कोई फिल्म चल रही है क्या, केवल टेररिस्ट ही मरते हैं, आर्मी वाले नहीं मरते। हाँ, हिंदी फिल्म है क्या, सिर्फ टेररिस्ट मरते हैं, आर्मी वाले नहीं। ये ये डायलॉग है। मतलब क्या इस इस डायलॉग को जिन्होंने लिखा है या इस फिल्म के जो भी राइटर डायरेक्टर वगैरह है, वो क्या कहना चाहते हैं? इसे विकृत मानसिकता नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? इन दो डायलॉग से ही आप इस पूरी फिल्म की मानसिकता को समझ सकते हैं कि किस मानसिकता से इस फिल्म को बनाया गया है। अब इस फिल्म का बेसिक प्लॉट, बेसिक कहानी क्या है, उस पर हम चर्चा करते हैं। तो पुलवामा कश्मीर में एक सर्च ऑपरेशन के दौरान कैप्टन जावेद खान अपने सीनियर पर फायर कर देते हैं, शूट कर देते हैं और अपने सीनियर की वो हत्या करते हैं। आ, सीनियर का नाम है मेजर वीरेंद्र सिंह राठौर, ये कैरेक्टर पंकज त्रिपाठी ने प्ले किया है। और कैप्टन जावेद खान जो शूट करते हैं अपने सीनियर पर, वो कैरेक्टर Deepak Dobriyal ने प्ले किया है। अब ये जो पंकज त्रिपाठी का कैरेक्टर है वीरेंद्र सिंह राठौर, जिनकी हत्या हुई है, उसे एक बहुत ही क्रूर और निकृष्ट मानसिकता का दिखाया है, जो छोटे छोटे बच्चों को कश्मीर में मारता है, एक छोटी सी बच्ची की तक हत्या करने में वो पीछे नहीं हटता। इतना इतनी घिनौनी और निकृष्ट मानसिकता का army officer major Virendra Singh Rathore को दिखाया है। और जो कैप्टन जावेद खान का कैरेक्टर है, उसे देशभक्त, अपने बहुत ही ईमानदारी से देश की सेवा को करते हुए उसे दिखाया है। अब कैप्टन जावेद खान अपने सीनियर की हत्या करने के बाद वही खड़ा रहता है, वो भागता नहीं है। और फिर उसके बाद में उस पर एक कोर्ट मार्शल चल रहा है, केस चल रही है। इसके बाद में दो और कैरेक्टर्स हमारे सामने आते हैं। एक है Rahul Bose के द्वारा प्ले किया गया सिद्धांत चौधरी का, और दूसरा है Javed Jaffrey के द्वारा प्ले किया गया आकाश का।
आकाश को डेडिकेटेड आर्मी ऑफिसर दिखाया है, ईमानदारी के साथ वो देश की सेवा करता है, तो ऑब्वियसली उसे इसमें निगेटिव दिखाया है या गलत लोगों के साथ उसे खड़ा दिखाया है Javed Jaffrey के कैरेक्टर को, जो डेडिकेटेड आर्मी ऑफिसर है। दूसरी तरफ Rahul Bose का जो सिद्धांत चौधरी का कैरेक्टर है उसे ऐसा ही मनचला टाइप कैरेक्टर दिखाया है जो कुछ सीरियस नहीं है आर्मी अपनी देश की सेवा वगैरह को लेकर, और उसे ऑब्वियसली अच्छा दिखाया है। अब ये दोनों उनकी पोस्टिंग हो जाती है कश्मीर में। जो सिद्धांत चौधरी है वो कैप्टन जावेद की तरफ से इस केस को लड़ रहा है। अब इसके बाद में फिर वो किस प्रकार से इस पूरे केस को इन्वेस्टिगेट इन्वेस्टिगेट करता है, उसे क्या क्या बातें पता चलती है आर्मी के बारे में, और वीरेंद्र सिंह राठौर पंकज त्रिपाठी का जो कैरेक्टर है उसके जो सीनियर है ब्रिगेडियर प्रताप, जो कैरेक्टर Kay Kay Menon ने प्ले किया है, उसके बारे में भी काफ़ी सारी बातें पता चलती है कि भाई ब्रिगेडियर प्रताप का तो ऐसा खौफ है, ऐसा मतलब आर्मी में तो सब उसका सम्मान करते हैं, पर व्यक्तिगत रूप में उसे बहुत ही निकृष्ट मानसिकता का दिखाया है। अभी जो ब्रिगेडियर प्रताप का कैरेक्टर है ना, उसको इंट्रोड्यूस करने वाला सीन अगर आप देखेंगे ना, उसे इस प्रकार से इंट्रोड्यूस किया गया है कि जैसे पुरानी अस्सी नब्बे के दशक की फिल्मों में किसी बड़े विलन को या डाकू को जिस प्रकार से इंट्रोड्यूस कराया जाता था ना, बिल्कुल उस प्रकार से। अब ये ब्रिगेडियर प्रताप शुरुआत में ही गोल्फ खेलते हुए उसे दिखाया है, बॉर्डर पर, वह एलओसी पर बिल्कुल गोल्फ खेलते हुए दिखाया है। बॉर्डर के उस पार पाकिस्तानी आर्मी है जो डरी सहमी हुई है, जो कोई फायर नहीं कर रही, कुछ गलत नहीं बोल रही किसी को, शांति से वो डरे सहमे हुए हैं, और ब्रिगेडियर प्रताप यहाँ आराम से ऐसे गोल्फ खेलते हुए उसे दिखाया है। इवन उसके अंडर जो दूसरे आर्मी के जवान आदि है उनकी तक वो ठीक से केयर नहीं करता, उनके साथ भी वो अभद्रता से व्यवहार करता है। इस प्रकार का ब्रिगेडियर प्रताप का कैरेक्टर दिखाया है। और ऑब्वियसली ब्रिगेडियर प्रताप को बहुत ही सांप्रदायिक कम्युनल माइंडसेट वाला और कश्मीर में मुस्लिम्स पर अत्याचार करने वाला, इस प्रकार से ये कैरेक्टर उसे दिखाया गया और जितना हो सके उतना निकृष्ट तरीके से उस कैरेक्टर को हमारे सामने प्रेजेंट किया है। और एक सीन में ये जो Rahul Bose का सिद्धांत चौधरी का कैरेक्टर है वो कश्मीर में, कश्मीर के एक गांव में जाता है इन्वेस्टिगेट करने के लिए, और वहाँ जाने के बाद में गाँव के जितने भी लोग दिखाए हैं उन सबको डरे सहमे हुए दिखाया है। हाँ, कोई भी आर्मी के पास में नहीं जा रहा। एक छोटे के एक छोटे बच्चे के पास में सिद्धांत चौधरी जाता है तो वो कहता है कि नहीं नहीं तुम आर्मी वाले हो, और उन, वो उनसे दूर हो जाता है। तो कश्मीर में आर्मी किस प्रकार से मुस्लिम्स पर अत्याचार करती है, ये एक प्रकार से फिल्म में बार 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 अलग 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 सीन्स के माध्यम से उन्होंने दिखाने का प्रयास किया है। और दोस्तों आपने ये बात तो सुनी होगी कि अलगाववादी ताकतें या हमारे देश की लेफ्टिस्ट, लिबरल्स, वामपंथी किस प्रकार से कश्मीर में आफ्सपा का विरोध करते हैं, ये तो आपने सुना ही होगा। आ, ये उनके मुख्य एजेंडा में से एक है कि भाई कश्मीर में आर्मी अत्याचार करती है, वहाँ से आफ्सपा हटा ली जाए, आर्मी को हटा लिया जाए वगैरह वगैरह।
तो इस फिल्म में भी यही बातें बार बार दिखाई है कि आर्मी कैसे अत्याचार करती है, सर्च ऑपरेशन के नाम पर वहाँ पर आर्मी किस प्रकार से वहाँ के लोगों पर, मासूम लोगों पर अत्याचार करती है, ये उन्होंने बार बार फिल्म के माध्यम से दिखाने का प्रयास किया है। अब पंकज त्रिपाठी का जो कैरेक्टर है मेजर वीरेंद्र सिंह राठौर का, जिनकी हत्या हुई है, उसे बहुत ही ज़्यादा घिनौना दिखाया है। इवन मेजर वीरेंद्र सिंह राठौर की जो पत्नी है, जो कैरेक्टर अमृता राव ने प्ले किया है, उसे भी अपने पत्नी से घिन आती है, क्योंकि मेजर वीरेंद्र सिंह राठौर तो आए दिन उसके कपड़ों पर जो मासूम लोगों का खून लगा हुआ था, हुआ होता है, उस खून से उस खून को देख देख कर अमृता राव का कैरेक्टर बहुत घिन आती है उसे, और वो अपने पति से अलग होना चाहती थी, परेशान हो चुकी थी अपने पति से, घिन आती थी उसे अपने पति की, पर वो अलग नहीं हो पाई थी। और इवन एक डायलॉग ऐसा भी है कि भाई मौत के मौत के बाद तलाक तो नहीं ले सकते ना, मतलब इतनी घिन आ रही है उसे अपने पति से, मेजर वीरेंद्र सिंह राठौर से, कि वो मृत्यु के बाद तक तलाक लेना चाहती है। देखिए, ये जो भी आपने देखी, मैंने इससे पहले भी ये बात आपको बताई हुई है कि ये जो लेफ्ट के Narrative वाले जितने भी ऐसे फिल्म मेकर्स होते हैं ना, लिबरल फिल्म मेकर्स या लेफ्टिस्ट फिल्म मेकर्स, वे जब भी स्पाई थ्रिलर बनाएंगे या कोई वॉर ड्रामा बनाएंगे या आर्मी पर आधारित या हमारे सुरक्षा बलों पर आधारित कोई भी फिल्म या वेब सीरीज जब वो बनाते हैं ना, उनको पता नहीं क्या मज़ा आता है हमारे सुरक्षा बलों के जो परिवार है या उनकी जो पत्नी होती है, उनको हमेशा से ही अपने पति से नाखुश दिखाया जाता है या उनकी पत्नी का कहीं पर दूसरी तरफ अफेयर दिखाया जाता है। जैसे कि फैमिली मैन के वेब सीरीज़ में आप देख लीजिए, मनोज वाजपेयी के कैरेक्टर की जो पत्नी है, सोशल मीडिया पर क्या वायरल किया गया था, वे लोनावला में क्या हुआ था, लोनावला में क्या हुआ था, उस मनोज वाजपेयी वो जो कैरेक्टर है, जो भारत के इतने बड़े सिक्योरिटी फोर्स के उन्हें एक ऑफिसर दिखाया है, उनकी पत्नी एक किस पत्नी का किसी के साथ अफेयर दिखाया है और लोनावला में क्या हुआ था, लोनावला में क्या हुआ था, इस प्रकार के डायलॉग्स, इस प्रकार की बातें हमने सोशल मीडिया पर काफ़ी सुनी। तो जो ये आर्मी ऑफिसर होते हैं या सुरक्षा बल जो हमारे होते हैं, वो देश की सेवा करके फ्रस्ट्रेट हो गए हैं, डिप्रेस्ड है, परेशान है, उन्हें घुटन हो रही है आर्मी में या देश की सेवा करके। ये आपको बार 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 देखने को मिलेगा कि भाई हम जो कर रहे हैं वो सही तो कर रहे हैं ना, हम जो कर रहे हैं वो सही तो कर रहे हैं ना। आप राजी में देख लीजिए, जो आलिया भट्ट का जो कैरेक्टर है वो फिल्म के एंडिंग में देश की सेवा करके प्राउड नहीं फील कर रहा। जिस पुस्तक पर राजी फिल्म आधारित है उसमें सहमत खान जी का जो कैरेक्टर है वो वापस आने के बाद में तिरंगे को उसे सैल्यूट करते हुए दिखाया लिखा है, प्राउड फील कर रही है वो कैरेक्टर देश की सेवा करके। पर फिल्म में सेमत खान के कैरेक्टर को पूरा उल्टा दिखा दिया है कि भाई मैं तो परेशान हो गई हूँ, तुम लोगों के साथ मुझे नहीं रहना, ले चलो मुझे यहाँ से वगैरह वगैरह, रोते धोते हुए दिखाया है। यानी एक प्रकार से देश की सेवा करके घिन आ रही है। या तो फैमिली मैन में भी आपने देखा होगा जो हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जो जवान आदि दिखाए हैं, क्या हम ये सही तो कर रहे हैं ना, क्या हम ये सही तो कर रहे हैं ना, इस प्रकार के डायलॉग्स दिखाए हैं। या इसमें आप Shaurya में देखेंगे तो Rahul Bose का जो कैरेक्टर है उसे बहुत घुटन हो रही है आर्मी में, हुँ?
आर्मी का जो वातावरण या वहाँ के लोगों के ब्रिगेडियर प्रताप वगैरह इन लोगों के जो स्वभाव है उसे देखकर उसे घुटन हो रही है दिखाया है। वो ऐसी प्लास्टिक की पन्नी पन्नी अपने चेहरे पर ओढ़ ले रहा है और वो एक प्रकार से सिंबॉलिक वे में ये दिखाने का प्रयास किया कि कितना घुट रहा है वो आर्मी में देश की सेवा करके। तो ये तो हो गए बाकी सारे कैरेक्टर्स। अब हम आते हैं Kay Kay Menon के ब्रिगेडियर प्रताप के कैरेक्टर की तरफ। अब ब्रिगेडियर प्रताप को शुरुआत से ही काफ़ी राष्ट्रवादी दिखाया है, नेशनलिस्ट दिखाया है, वो प्राउड फील कर रहा है अपने देश की सेवा करके, पर ऑब्वियसली उसे बहुत ही निकृष्ट मानसिकता का, सांप्रदायिक मानसिकता का और वहाँ पर मासूम लोगों पर अत्याचार करने वाली मानसिकता का ब्रिगेडियर प्रताप को दिखाया है। अब मैंने सोशल मीडिया पर कुछ लोगों के ऐसे रिएक्शन वगैरह देखे, कुछ लोगों के ऐसी बातें मैंने देखी इस फिल्म को लेकर, कह रहे हैं कि भाई फिल्म के जो मेकर्स है Shaurya के, उन्होंने ब्रिगेडियर प्रताप को निगेटिव दिखाना चाहा था, पर Kay Kay Menon का परफॉर्मेंस ऐसा था कि भाई उल्टा पड़ गया फिल्म मेकर पर ही वो दाव या बात, और ब्रिगेडियर प्रताप का कैरेक्टर तो निगेटिव लगा ही नहीं वगैरह वगैरह। ये सारी बातें देखने के बाद में सच में मुझे इतना दुख हुआ कि भाई इस फिल्म के मेकर्स जिस Narrative को पुश करना चाहते हैं वो तो एक प्रकार से वो सफल हो रहा है एक प्रकार से। फिल्म के मेकर्स का उद्देश्य तो यही था ना कि भाई आर्मी किस प्रकार से कश्मीर में अत्याचार करती है, या आर्मी कितनी सांप्रदायिक है, या आर्मी कितनी भेदभाव करती है। यही बात तो उन्हें पूरे विश्व के सामने दिखानी थी ना कि भाई Indian state, Indian army Kashmir में अत्याचार करती है, जिसका रियलिटी के साथ में, सच्चाई के साथ में दूर दूर तक भी कोई कनेक्शन नहीं है। भारत पूरे विश्व में एक ऐसा देश है जहां पर सभी प्रकार की माइनॉरिटी, सभी प्रकार के अल्पसंख्यक वर्ग सुखी एवं सम्मानित जीवन जीते हैं। तो ये जो एक गलत Narrative इस फिल्म के माध्यम से सामने रखने का या पुश करने का जो प्रयास किया था, उसे तो कुछ लोग अनजाने में या ऐसे बचकाने कमेंट्स करके एक प्रकार से वो सही ठहराने का प्रयास कर रहे हैं। हाँ, ये पता नहीं कुछ लोग अनजाने में या कुल मिलाकर ऐसी जो भी बातें मैंने पढ़ी, मुझे तो कम से कम बहुत बहुत दुख हुआ। मेरे अनुसार इस फिल्म का मुख्य उद्देश्य ही यही था कि भाई फिल्म में जो ब्रिगेडियर प्रताप का कैरेक्टर है Kay Kay Menon का, उसके माध्यम से पूरे देश को और पूरे विश्व को ये दिखाया जाए कि भाई भारतीय सेना कश्मीर में मुस्लिम्स पर कैसे अत्याचार करती है, वहाँ पर भारतीय सेना सर्च ऑपरेशंस के नाम पर कैसे अत्याचार करती है। यही तो उनका मुख्य उद्देश्य था ना। तो जो लोग इस प्रकार से बचकाने बातें कर रहे हैं, बचकाने कमेंट्स कर रहे हैं, वो तो एक प्रकार से फिल्म के उद्देश्य को वो सफल बना रहे हैं उल्टा। तो ये जो अनजाने में या बहुत ही बचकानी सी बातें की जा रही है वो बहुत बहुत गलत है। बाकी इस पूरी फिल्म की मानसिकता को, इस पूरी फिल्म की विकृत मानसिकता को अगर किसी को समझना हो तो इस वीडियो की शुरुआत में मैंने जो दो डायलॉग्स बताए ना, जहाँ पर एक आर्मी ऑफिसर ये कह रहे हैं अपने दूसरे ऑफिसर से कि भाई कश्मीरी पंडित बारह प्रकार का गोश्त बनाते हैं यहाँ पर, उसे ज़रूर खाना।
मतलब जिनका नरसंहार हुआ है वो गोश्त खाकर बारह प्रकार की डिशेज बनाकर इंडियन इंडियन आर्मी के साथ मज़े कर रहे हैं वहाँ पर। ये एक तरफ को दिखाने का प्रयास कर रहे हैं और दूसरी तरफ इंडियन आर्मी, भारतीय सेना किस प्रकार से सर्च ऑपरेशंस के नाम पर वहाँ पर अत्याचार करती है, ये दूसरी तरफ को दिखा रहे हैं। और इसके साथ ही दूसरा डायलॉग में डायलॉग जो मैंने शुरुआत में बताया था कि भाई आ, ये हिंदी फिल्म है क्या, हाँ? केवल टेररिस्ट मरते हैं, आर्मी वाले नहीं मरते। इससे भी हम उस विकृत मानसिकता को, इस फिल्म के बनाने के पीछे की विकृत मानसिकता को समझ सकते हैं। मैं Shaurya को दूंगा zero out of ten stars. Parental guidance की बात करें तो फिल्म में डायरेक्टली ऐसी कोई न्यूडिटी या कोई खास ऐसा वायलेंस नहीं है, पर फिल्म का जो सब्जेक्ट है वो काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है और बच्चों के साथ में देखने जैसे तो ये फिल्म बिल्कुल भी नहीं है। आ, या इवन अगर किसी को ये फिल्म देखना भी हो तो उससे ये सारी बातें पता होनी चाहिए, नहीं तो ये एक बहुत ही गलत इम्पैक्ट किसी पर भी डाल सकती है ये फिल्म। बाकी दोस्तों, आपने अगर इस फिल्म को देखा है तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा मुझे अपने नीचे कमेंट में अवश्य बताना। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, वंदे मातरम।